नमस्कार सातियों कैसे हैं आप आपका मेरे चैनल Evergreen Garden में स्वागत है सातियों आज हम जानने वाले हैं Evergreen Garden की कुछ सब्जियों के बारे में आप वीडियो में लास्तक बने रहिएगा यह मेरे टमाटर का पौदा है देखें आप कितने सारे धेर सारे टमाटर लगे हैं यह दर सर्दी है कि मैं खुद बिमार हो रखा हूं फिर भी वीडियो बना रहा हूं और देखिए आप टमाटर की पौदा अभी इस पर साहरे की जरौत है साथियो यह जमीन पर लेट गिया है अभी मैं इस पर लगड़ी से साहरा दूंगा देखिए पतियां कितनी हरी भरी है और यह थोड़ा यह जड़ की पतियों को मैं निकाल रहा हूं साथियो यह मेरा दूसरा ओधा तमाटर का देखिए इस पर भी कितने फद लगए हुए है जटिए आप लग रहे हैं भूटिंग हो रही है चोटे हैं बड़े हैं और कितना सुन्दर यह प्लांट लग रहा है नहीं सातियों ये तीसरा पौदा टमाटर का मेरा देखिए इसको मैंने सारा दे रखा है और ये ठीक चल रहा है अपनी मुचाई पे और अगर ये नीचे गिर जाएगा तो तूट जाता है पौदा और इसमें फिर फल भी कम लगते हैं ये भी बड़ा सुन्दर तीसरा पौदा दे मैं से इसकी ये पती पीली हो गई है इसको मैं निकाल रहा हूं कि देखे साथियों यहां पर धूब आदा घंडा भी नहीं आती और फिर भी ये पौदा जीवित है और अच्छा ग्रो कर रहा है और काफी इसमें फल और फूल इसमें भी लग रहे हैं साथियों ये बंद ग सुरी मेथी और इसको मैने चार बार हर्वेस्ट हर लिया है और अभी बिदियार हो गई है अभी मैं इसका ड़िए एक सेपरीट वीडियो बना के आपको दिखाओंगा और अभी मैं खली इसको दिखने जा रहा हूँ आपको देखे आप कितनी अच्छी है साथियों एक छो के बगल में यह गाजर है गाजर अभी हर्वेस्ट के लिए तयार नहीं हुआ यह थोड़ा लेट में तयार होता है साथियों इतना अच्छा हो रखाया है गाजर एक छोटी सी क्यारी में मैंने बोया हुआ है यह सारा गाजर है और इसके पते धनिया जैसे ही लगते हैं लेकि पॉस्टिक सब्जी होती है सेम की फूल भी लग रहे हैं छोटे-छोटे फ्रोटिंग भी हो रही है कुछ यह बड़े हो गए हैं देखे पूरा उपर तक चल रहा है और यह मैंने अभी नहीं प्याज की पौद लगा रखी है अभी आपको दिखेगी नहीं यह सारा साथियों की हर्वेस्टिंग मैं आपको पहले ही दिखा चुका हूं और यह 5-6 पौदे मैंने इसलिए बचाये हैं मेरी बेटी आने वाली है और उसके लिए रखे हुए है यह ब्रोकली ताकि वह भी अपनी गाल्डन की और गैनिक सब्जी को टेस्ट कर ले इसलिए मैंने यह 5-6 पौदे अलग से लगा रखे हैं और इनको मैं तभी हर्वेस्ट करूँगा जब मेरी बेटी आ जाएगी छुटी लेके साथियों यह देखे यह सर्दियों की बीन है इस सर्दियों में होती है इसकी दाल भी बनती है राजमा टाइप की राजमा ही राजमा ही समझ ल आठ नो डिग्री है भी तो इतनी ठंड में भी यह ग्रोव कर रही है बहुत सारी देखो इसमें फूल लगे हुए देखो मेरी अंगुली में यहां पर फूल लगे हुए हैं उपर भी लगे हुए हैं और इसमें अच्छी फल भी लगे हुए हैं देखे साथियों देखे सा है सर्दियों की देखिए आप पेड़ पर चड़ रही है ये पूरी दिवाल में है पूरी दिवाल में देखिए आप और उसके साथ साथ मने टमाटर की पाउद भी लगा रखी है और प्याज का बीज जिससे बीज बनता है वो भी है और बीज के लिए राई जो पतों वाली राई जिसका साग बनता है देखिए वो फूल गई है ज़रा ये भी मेरी देखे कितना पिला कितना सुन्दर फूल राई का और इससे बीज बनेगा अगले साल के लिए देखिए मैंने रखा हुआ है याने साथ साथ में मैंने जो है सब कुछ बो रखा है देखे आप यह र शाद के लिए और ये प्याज की पौध जिसका बीज बनेगा अभी अगले शाल के लिए और ये भी टमाटर सारे दिवाल शाल के साथ साथ ये देखिए प्याज का है ये ये बीन से सर्दियों की देखिए ये भी टमाटर का पौद नीचे गिर गिर गिया है अब इस पर कुछ सारे के लिए कुछ लकडी लगाऊंगा और एक ये टमाटर देखिए दिवाल नंगी रहने का रखने का कितना फैदा हुआ मेरा वैसे मैंने इनको सूकी लकडी से चड़ा रखा है साथियों और अगर लकडी नहीं मिलती तो ये दिवाल के सारे भी ये जो बेल वाले फसल है ये दिवाल के साथ साथ उपर चड़ जाती है साथियों सारी सब्जियां मैंने इसी के साथ वोई हुई है क्योंकि आजकल सर्दि आए glowing जो क्रीजों